नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जसवीर और स्वागत है आपका आज की इस video में। तो इस video में हम बात करेंगे MAHINDRA Scorpio की और ये स्कॉर्पियो का है S9 variant. तो देखेंगे इसके सारे फीचर्स और करेंगे इसे एक्सप्लोर। तो video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि ऐसी video मैं आपके लिए लाता रहूँ। तो अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की। तो ये है MAHINDRA Scorpio और ये स्कॉर्पियो का S9 variant है। सबसे पहले इसकी की देख लेते हैं। तो की में हमें तीन बटन देखने को मिलते हैं, लॉक, अनलॉक, और उसके साथ ही आप यहाँ से इसकी वार्निंग लाइट ऑन करके इस गाड़ी को ट्रेस भी कर सकते हो। अगर आप कहीं जैसे खड़ी करके भूल गए हो तो आप इससे इसे ट्रेस कर सकते हो। और ये आती है जैक नाइफ फोल्ड की के साथ, ये ऐसी कुछ की। अब देख लेते हैं इसका बाकी का लुक। तो फ्रंट में हमें यहाँ देखने को मिलती है projector headlamp with halogen lights. Low beam में मिलेगा प्रोजेक्टर, हाई बीम में मिलेगा आपको हेलोजन। ग्रिल आपको इसमें देखने को सिल्वर फिनिश के साथ ही मिलेगी और इसमें आपको क्रोम देखने को नहीं मिलता। नीचे दिए हुए हैं इसमें डीआरएल और यहाँ ये सामने ये बम्पर जो प्रोटेक्टर लगा रखा है ये एसेसरीज का पार्ट है, ये स्टैंडर्ड गाड़ी का फीचर नहीं है, तो ये आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। नीचे ये दिया गया है एयर डिफ्लेक्टर या कहेंगे लोअर बम्पर बैलेंस, इसके लिए मैंने अलग से video बना रखी है, आप उसे जाके देख सकते हो। और ये है इसकी कुछ फ्रंट से ऐसी लुक। तो फ्रंट से आपको देखने में कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। अलॉय व्हील इस गाड़ी में ऑफर नहीं होते हैं। अब एक बार इसका साइड प्रोफाइल भी देख लेते हैं। तो ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि अलॉय व्हील इसमें अवेलेबल नहीं है। अब देखते हैं इसमें कि टायर किस साइज़ के हमें मिलते हैं। इसमें आपको मिलेगा व्हील कैप के साथ दो सौ पैंतीस पैंसठ आर सत्रह, मतलब सत्रह इंच के आपको अलॉय व्हील मिले, उस सत्रह इंच के आपको नॉर्मल व्हील्स मिलेंगे विद व्हील कैप्स। और यहाँ ये O R V M, O R V M में आपको मिल जाता है इंटीग्रेटेड इंडिकेटर, जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत इस गाड़ी को बना देता है। और साइड में यहाँ ये मिल जाता है इसमें इसका साइड स्टेप, और यहाँ स्कॉर्पियो की बैजिंग भी इसमें देखे रखी है। तो साइड स्टेप से सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि गाड़ी काफ़ी ऊंची है तो चढ़ने में काफ़ी आसानी हो जाती है। अब देख लेते हैं इसके रियर से। तो रियर से आपको ये देखने को कुछ ऐसी मिलेगी। इसमें ऊपर दिया हुआ है, ऊपर देखने को मिल जाता है इसमें स्पॉइलर, और ये कुछ ऐसी आपको देखने को मिलेगी। तो नीचे जो इसमें टेल लैम्प्स है वो आपको एलईडी देखने को मिलेंगे। और यहाँ ये स्कॉर्पियो की बैजिंग और साथ में S9 की बैजिंग आपको यहाँ देखने को मिलेगी। और ये जो नंबर प्लेट के ऊपर वाला पार्ट है ये इसमें आपको सिल्वर ही देखने को मिलेगा। टॉप मॉडल में आपको देखने को मिलता है क्रोम में। तो यहाँ इसमें high mount stop lamp, wiper, wiper के साथ साथ ही यहाँ इसमें वॉशर दे रखा है और ये डिफॉगर भी इसमें इंक्लूडेड है, तो काफ़ी अच्छा। और यहाँ ये कैमरा तो काफ़ी अच्छा है। इसमें ओवरऑल फीचर रियर साइड में दिए हुए हैं। और यहाँ अगर सेंसर्स की बात करें तो दो सेंसर हमें देखने को मिलेंगे रियर में, एक और दूसरा यहाँ हमें देखने को मिलेगा। अब एक बार इसका देख लेते हैं कि इसका जो पीछे वाला एरिया है तो इसमें यहाँ से आप सीट फोल्ड करके अपना बाकी सामान भी रख सकते हो। अगर आपको सामान नहीं रखना तो आप इसे नीचे भी खोल सकते हो। और दो स्पीकर आपको यहाँ पीछे दरवाजे में देखने को मिलेंगे।
और यहाँ से आप इसे इनसाइड डोर हैंडल, ये दो स्पीकर इसमें, जो कि है तो काफ़ी सिंपल सा ही लुक, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव लुक नहीं है, लेकिन चलिए देखते हैं इसके बाकी के फीचर्स। तो बाकी फीचर्स देखने के लिए हम एक बार करते हैं इसका डोर को ओपन। तो डोर में कैसा भी कोई कैपेसिटिव सेंसर या कीलेस एंट्री का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये बिल्कुल इसका सिंपल सोवर सा डोर है। इसमें आपको बेज कलर का इंटीरियर देखने को मिलेगा और यहाँ आपको फ्रंट में हाइट एडजस्टमेंट मिल जाएगी और ये सीट को एडजस्ट करने के सारे ऑप्शंस। अब अगर डोर की बात करें तो डोर में आपको सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले तो ये कंट्रोल देखने को मिलेंगे। यहाँ ये फिनिश दे के रखी है और यहाँ थोड़ा सा इसमें fabric का भी इंसर्ट किया गया है। तो ऐसा इसका कुछ डोर हमें देखने को मिलता है। अब चलिए इसके अंदर चलते हैं।
अब हम आ गए हैं इसके अंदर और देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या क्या है। अब ये है इसका ऐसा कुछ स्टीयरिंग व्हील, तो नॉर्मली आपको देखने को मिलेगा, लेदर रैप इसमें देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ इसमें एक ग्लॉस फिनिश दे के रखी है और लेफ्ट साइड में ये कंट्रोल्स दे के रखे हैं, जिसमें कि हमारे वॉल्यूम के कंट्रोल्स हैं, कॉल कनेक्ट और डिसकनेक्ट, और यहाँ से आप सोर्स बदल सकते हैं। और यहीं राइट साइड में cruise control, उसे सेट करने का वॉइस कमांड के लिए यहाँ। अगर राइट साइड की बात करें तो लाइट के कंट्रोल्स आपको राइट साइड में मिलेंगे, वाइपर के कंट्रोल आपको लेफ्ट साइड में मिलेंगे। तो ऐसी इसकी कुछ एम आई डी है देखने में। और अब बाकी कंट्रोल्स भी दिखा देता हूँ। अगर आपको बाहर के ORVM adjust करने हैं तो उनका कंट्रोल आपको यहाँ मिलेगा। ये यहाँ मिलेगा आपको लाइट का लेवलर। ये आपको फ्यूल जो लीड होती है, मतलब जहाँ से कि हम फ्यूल करवाते हैं, तो वो कैप ओपन करने के लिए आपको मिलेगा यहाँ से। और ये है डिफॉगर के लिए बटन, तो डिफॉगर आपको ऑन करना है तो यहाँ से मिलेगा। ये ऐसे कुछ इसके एसी वेंट देखने को मिलते हैं जो काफ़ी अच्छे हैं और देखने में खूबसूरत भी लग रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे क्रोम की फिनिश दे के रखी है और जो इसकी खूबसूरती को काफ़ी बढ़ा भी देते हैं। अब यहाँ बात करें तो यहाँ ये बीच में भी ऐसे ही इसमें कुछ दो एसी वेंट दे के रखे हैं और इन पे भी क्रोम की फिनिश है। बीच में देख रखा है यहाँ infotainment system और नीचे ऑटो एसी का फंक्शन। और यहाँ ये गियर लीवर, गियर लीवर ये आपको मिलेगी सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ और एक रिवर्स। उसके अलावा यहाँ पे छोटी सी जगह दे के रखी है, यहाँ आप कुछ सामान रख सकते हो यहाँ, जैसा कि आप देख पा रहे हो। और अगर सेंटर की बात करें तो ये अभी थोड़ा सा उगड़ा हुआ है। यहाँ पे भी ये रबड़ की फिनिश दे के रखी है, मोबाइल वगैरह आप यहाँ रख सकते हो। और यहाँ दो बॉटल होल्डर दे के रखे हैं और ये हैंड ब्रेक। रियर के एसी वेंट आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। और ये फ्रंट की दोनों सीट पे इंडिविजुअली हैंड रेस्ट दे के रखा है। इंडिविजुअली देने का सबसे अच्छा ये है कि दोनों का हाथ टेकने की जगह मिल जाती है। अदरवाइज़, अदरवाइज़ होता ये है कि फिर उस सिंगल आर्म रेस्ट पे हाथ टेकने की मतलब जद्दोजहद सी चलती रहती है।
अब एक बार इसे ऑन भी कर लेते हैं और देख लेते हैं कि इसकी एमआईडी और इसमें क्या क्या फंक्शंस हैं। ये कि ये मैंने आपको पहले ही दिखा दी थी, ये जैक नाइफ फोल्ड के साथ आती है, ये बटन दबाया और की बाहर। तो ऐसा इसका कुछ एमआईडी और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर हमें देखने को मिलता है। इसमें लेफ़्ट साइड में आपको टैकोमीटर, बीच में एमआईडी जिसमें कि डिस्टेंस टू एम्प्टी किलोमीटर कितने कवर हुए हैं वो सब, और राइट साइड में हमें देखने को मिलता है स्पीडोमीटर। और इसमें जो नीडल्स हैं, मतलब जो सुई हैं, वो लाल रंग की दे के रखी हैं और जो देखने में काफ़ी स्पोर्टी भी लगती हैं और अच्छी भी लगती हैं देखने में। अब बात कर लेते हैं इसके म्यूज़िक सिस्टम की या इंफोटेनमेंट सिस्टम की। तो इंफोटेनमेंट सिस्टम में यहाँ आपको ये दिया हुआ है म्यूट के लिए बटन या इसे बंद करने के लिए बटन, और ये दिया हुआ है अगर इसे आपको मेन्यू सेलेक्ट करना है तो उसके लिए बटन यहाँ, ये ट्यूनिंग के लिए, और ये बटन यूज़ होता है वॉल्यूम के लिए। ट्यूनिंग का मतलब है कि एफएम वगैरह सेट करने के लिए यहाँ से आप म्यूज़िक पे जा सकते हो। ये आपके कॉल के कंट्रोल्स हैं फ़ोन के, यहाँ से होम, और ये गाड़ी की इन्फॉर्मेशन आपको बताएगा, ये इसकी पूरी की सेटिंग, और यहाँ से आप इसे डायरेक्टली जीपीएस नेविगेट कर सकते हो। यहाँ ये ऑटो एसी के कंट्रोल दे के रखे हैं, ऑटो एसी के कंट्रोल्स, और यहाँ से आप इसे एसी ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ से आप फ़ैन की स्पीड, यहाँ से आप टेम्परेचर, और यहाँ ये एमआईडी दे के रखी है जिसमें कि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दिखाएगा कि कितनी फ़ैन की स्पीड है और किस मोड पे आपने इसे चला रखा है। अगर आपको वार्निंग लाइट ऑन करनी है तो उसके लिए बटन यहाँ दे के रखा है, और उसके साथ साथ ये ट्वेल्व वोल्ट की पावर सप्लाई का सॉकेट नीचे दे के रखा है, जो कि काफ़ी यूज़फुल भी है। अगर आपको फ़ोन वगैरह चार्ज करने हैं तो आप वो चार्जर लगा के यहाँ से इसे एक्सटेंड कर सकते हैं। और इसमें कुछ पोर्ट यहाँ नीचे भी दिए हुए हैं, तो एक यूएसबी और एक ऑक्स का पोर्ट आपको यहाँ नीचे देखने को मिलेगा इसमें। और अगर इसकी बात करें तो इसमें काफ़ी सारे फंक्शंस हैं, जैसे एक बार इसे होम पे कर लेते हैं तो होम पे करने के बाद जैसा कि मैंने बताया था यहाँ से इसे मतलब काफ़ी ज़्यादा सिंपल ही बनाया गया है। अब जैसे यहाँ ये मीडिया का बटन है तो ऊपर आपको मीडिया दिख जाएगा, और ये टच स्क्रीन भी है। अब यहाँ से मैं वापस इस पे जाऊँगा। अगर आपको कार की कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या फ़ोन पे फ़ोन की कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, मतलब कि आपके कॉन्टैक्ट्स आपने इसमें डाउनलोड कर रखे हैं, कोई कॉल कनेक्ट करनी है या कुछ भी, कार की इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने इस पर क्लिक किया तो ये यहाँ दिखा देगा डिस्टेंस टू एम्प्टी कितना है, ये इसे कैलकुलेट करके अलर्ट इन्फो, अभी आपके पास कोई अलर्ट नहीं है, सपोज़ अगर कोई सर्विस का अलर्ट है या कुछ भी है तो ये सर्विस इन्फो, अगर कोई सर्विस आपकी ड्यू है तो उसके लिए। और ये ई मैनुअल है, इसमें आप कुछ भी चीज़ सीख सकते हो, जैसे कि इंफोटेनमेंट कैसे ऑपरेट करना है, cruise control कैसे करना है, क्लाइमेट कंट्रोल कैसे करना है, रेन लाइट सेंसिंग सिस्टम कैसे करना है। इसमें रेन लाइट सेंसिंग सिस्टम भी है। तो इसमें क्या है कि जैसे ही आपकी बारिश की बूंदें इस पर पड़ेंगी विंड स्क्रीन पे या अंधेरा होगा तो विंड स्क्रीन पे जैसी बारिश की बूंदें पड़ेंगी तो वाइपर ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएंगे। और लाइट सेंसिंग का ये है कि जैसे थोड़ा सा अंधेरा होगा तो इसकी लाइट भी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएंगी। तो ये सारे इसमें फंक्शन यहाँ देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर आपको इसकी सेटिंग करनी है तो आप इसमें यहाँ जाके कर सकते हो कि ये डिस्प्ले की सेटिंग है, क्लॉक की सेटिंग है, और यहाँ से व्हीकल की। और अगर आपने कोई यूएसबी लगा रखी है कोई पेन ड्राइव वगैरह, तो उसके लिए आप यहाँ माई ड्राइव से जाके इसकी सेटिंग कर सकते हो। तो ये तो होगी इंफोटेनमेंट की बात। अब बात कर लेते हैं इसके फ्रंट की। तो फ्रंट में यहाँ आपको दे S R S air bag की यहाँ बैजिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ ये ग्लॉस फिनिश देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसके ग्लव बॉक्स की। तो ग्लव बॉक्स वैसे चौड़ाई तो काफ़ी है, लेकिन बहुत ज़्यादा सामान तो इसमें नहीं आ पाएगा। मतलब आप नॉर्मल जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं गाड़ी के वही रख पाओगे, उससे ज़्यादा तो इसमें जगह देखने को नहीं मिलती, क्योंकि इसका जो ओवरऑल है ये डैशबोर्ड ये भी काफ़ी छोटा है। और वहाँ वो स्कॉर्पियो की बैजिंग आपको देखने को मिलती है। टॉप एंड वेरिएंट में ये क्रोम की हो जाती है, लेकिन यहाँ तक ये आपको नॉर्मल प्लास्टिक की देखने को मिलेगी। और ये हर किसी डोर पे ये आपको देखने को मिलेंगे पावर विंडो के कंट्रोल्स और ये डोर अनलॉक का स्विच। और ऐसे ही मेरे जो राइट साइड पे यहाँ ये सारे कंट्रोल्स यहाँ देखने को मिलेंगे कि अगर आप इसे लॉक करना चाहते हो ये चारों पावर विंडो, और जो ड्राइवर साइड की विंडो है ये ऑटो अप डाउन फंक्शन के साथ आती है, तो ये आपको कंट्रोल यहाँ देखने को मिलेंगे। यहाँ थोड़ा से फैब्रिक और यहाँ ये फिर से ग्लॉस फिनिश दे के रखी है। तो ये है इसका ओवरऑल इंटीरियर। अब एक बार पीछे भी चलते हैं और देख लेते हैं। अब मैंने इस सीट को पूरी तरह पीछे किया हुआ है, तो अब हम आ गए पीछे। और रेफरेंस के लिए मेरी हाइट है पाँच फुट दस इंच, लेकिन उसके बाद अब अगर मैं बैठ जाऊं तो बहुत ज़्यादा स्पेस तो इसमें देखने को नहीं मिलता, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पेशियस ये नहीं है ओवरऑल। लेकिन हाँ, एडिक्वेट स्पेस है, मतलब बहुत ज़्यादा टाइट भी आपको फील नहीं होगा, तो एडिक्वेट स्पेस है। और पीछे से आपको काफ़ी ज़्यादा ऊंचा भी देखने को लगता है कि यहाँ से आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा ऊंचे पे आप बैठे हो। और यहाँ ये पावर विंडो के कंट्रोल्स, ये हैंडल, और यहाँ ये अगर आपको कोई मोबाइल वगैरह रखना है तो मोबाइल वगैरह के लिए यहाँ, लेकिन इतना छोटा शायद मोबाइल कोई आता तो है नहीं आजकल। और यहाँ ये सेंटर की बात करें तो यहाँ ये छोटे से ग्लास होल्डर टाइप के दे के रखे हैं, छोटा सा स्पेस ही मैं इसे कहूँगा, ग्लास होल्डर तो क्या ही कहेंगे इसे। और यहाँ ये देखे रखे हैं इसमें एसी के वेंट रियर एसी के लिए, और इन्हें आप यहाँ से क्लोज़ या बंद भी कर सकते हो। ये इसका कुछ ऐसा रियर से। और S9 variant में आपको फ्रंट और रियर दोनों पे ही एडजस्टेबल हेडर्स देखने को मिलेंगे, जो कि पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है कि आप अपनी हाइट के हिसाब से, मतलब अगर कोई कम हाइट वाला बंदा है तो उसे नीचे करके बैठ सकता है, और अगर ज़्यादा हाइट वाला बंदा है तो इन्हें एडजस्ट ऊपर नीचे करके आराम अपने हाइट के कंपेटेबल बैठ सकता है। और ये है इसका डैशबोर्ड। अगर रियर सीट से देखें तो ये कंप्लीट डैशबोर्ड की लुक है। तो डैशबोर्ड में मतलब बहुत ज़्यादा तो चेंजेस नहीं हुए हैं, लेकिन अभी जो आने वाली स्कॉर्पियो है उसमें हम काफ़ी ज़्यादा उम्मीद कर सकते हैं कि काफ़ी चेंजेस होंगे। लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो काफ़ी सिंपल ही इसे बनाया गया है डैशबोर्ड को। बहुत ज़्यादा इसमें आ, मतलब लग्जरी फील तो नहीं दी गई, लेकिन हाँ सभी चीज़ों को ढंग से कैप्चर किया गया, जैसे कि touch screen, infotainment system, auto AC वगैरह सभी चीज़।
अब बात कर लेते हैं इसकी माइलेज की। तो इसकी माइलेज है 15 के एम पी मतलब 15 किलोमीटर पर लीटर, जो कि लगभग 12 से 13 के आसपास आपको माइलेज हर हाल में ये दे देती है। अब बात करें अगर इसकी प्राइस की तो एक शोरूम प्राइस इसका फरीदाबाद में बारह लाख तिरतालीस हज़ार, मतलब लगभग आपको 15 से सोलह सोलह लाख के आसपास ही आपको ऑन रोड पड़ जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको video अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और video को शेयर करें।